Asalamu alikum Everyone, welcome to the Physics Anxiety। और हम solid state physics के टॉपिक्स को कवर कर रहे हैं, जिसमें हमने प्रीवियस लेक्चर में APF यानी कि एटॉमिक पैकिंग फ्रैक्शन के बारे में डिटेल में बात कर ली। अब हम बात करने वाले हैं miller indices के बारे में। miller indices क्या होते हैं, ये क्यों यूज़ किया जाता है और इसके एडवांटेजेस क्या है, इससे हमें क्या फ़ायदा मिलता है और ये कब यूज़ किया जाता है, ये सारी चीज़ें हम बात करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो चलें शुरू करते हैं। सबसे पहले miller indices क्या होते हैं। अगर हमें कोई भी एक यूनिट सेल दे दिया जाए, जैसे कि ये एक क्यूबिक यूनिट सेल है, अगर इसमें मुझे एक वेक्टर बना के दे दिया जाए, सही है, एक वेक्टर फॉर्म किया और इस कहा गया कि ये इस वेक्टर की डायरेक्शन को फाइंड आउट करें कि ये एक्स एक्सिस पे, वाई एक्सिस पे और जी एक्सिस पे कितना शिफ्ट हुआ है, कितना मूव किया है इसने। तो इसे निकालने के लिए मुझे मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट को फाइंड आउट करना पड़ेगा, उसको लेकर चलते हुए मैं इसे फाइंड आउट करूँगी तो ये ज़्यादा आसान हो जाएगा। तो ये समझ लें कि अगर मुझे इस वेक्टर के डायरेक्शन को फाइंड आउट करना है, इसकी मूवमेंट को फाइंड आउट करना है, ये कितना मूव हुआ है, इसकी पोजीशन वेक्टर को फाइंड आउट करना है, तो मैं miller indices का यूज़ करूँगी। ठीक है, तो miller indices बेसिकली एक मेरे पास मेथड है जो कि मुझे बताएगा कि इस वेक्टर की डायरेक्शन ये कितना मूव हुआ है, एक यूनिट सेल से दूसरे यूनिट सेल तक ये कितना मूव हुआ है और इसका बेनिफिट क्या होता है। सबसे पहले अगर हम इस यूनिट सेल के इस वेक्टर पोजीशन वेक्टर के miller indices को फाइंड आउट कर लेंगे तो इस जैसे जितने भी यूनिट सेल होंगे, जो इसके ऊपर जितने भी यूनिट सेल चलते जा रहे हैं, ये तो हमने एक यूनिट सेल लिया ना किसी भी एटॉमिक स्ट्रक्चर का, इस जैसे काफ़ी लेटिस पे यूनिट सेल्स मौजूद होंगे। इस अगर मैंने इसका ये वेक्टर पोजीशन निकाल लिया तो बाकी तमाम जितने भी यूनिट सेल इसके साथ बिल्कुल चलते जा रहे हैं, यानी कि इसी की फॉर्मेशन पे इसी तरह से फॉर्म हो रहे हैं, तो उसके भी पोजीशन वेक्टर को मैं फाइंड आउट कर चुकी होंगी इसकी बदौलत। मतलब कि अगर मैं एक यूनिट सेल के वेक्टर को फाइंड आउट कर रही हूँ तो बाकी तमाम यूनिट सेल के वेक्टर्स अपने आप फाइंड आउट हो जाएंगे इस miller indices के मेथड से। ठीक है, तो ये काफ़ी हेल्पफुल होता है किसी भी यूनिट सेल की अगर मुझे पोजीशन वेक्टर निकालना है, किसी भी वेक्टर की डायरेक्शन निकालनी है तो उसके लिए। ठीक है, तो अब बात कर लेते हैं इसके मेथड क्या होता है, किस तरह से इसके स्टेप्स होते हैं जिन्हें फॉलो करते हुए मैं miller indices को फाइंड आउट कर सकती हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं कि डायरेक्शन को डिनोट किस तरह से किया जाता है। बेसिकली ये थ्री डायमेंशनल है, ठीक है, आपको नज़र आ रहा है ये क्यूब की फॉर्म में थ्री डायमेंशनल है। तो इसमें मेरे पास X Y and Z direction होगी। उस एक्स वाई जी डायरेक्शन को अगर मैं डायरेक्शन फाइंड आउट कर रही हूँ, ठीक है, miller indices से हम दो चीज़ें फाइंड आउट कर सकते हैं, एक डायरेक्शन और एक प्लेन। तो अगर मैं डायरेक्शन फाइंड आउट कर रही हूँ तो उसके लिए डायरेक्शन के लिए हम लगाते हैं स्क्वायर ब्रैकेट। स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर एक्स को हम डिनोट करेंगे एच से, वाई को हम डिनोट करेंगे के से और जेड को हम डिनोट करेंगे एल से।
ठीक है। अगर आपके पास कहीं भी क्वेश्चन में इस तरह से स्क्वायर ब्रैकेट नज़र आ रहा है और उसके ऊपर आपको एक्स वाई जेड की डायरेक्शन दी हुई है, मतलब कि वैल्यूज़ दी हुई है, तो आपको डायरेक्शन निकालनी है, मतलब कि वेक्टर फॉर्म करना है, ठीक है। लेकिन इसी की जगह पे अगर आपको प्लेन निकालना है तो उसके लिए ये ब्रैकेट्स यूज़ नहीं किए जाते, दूसरे ब्रैकेट्स यूज़ किए जाते हैं। जब हम प्लेन्स पढ़ेंगे तो उस पर हम डीपली बात करेंगे, ठीक है। तो अभी तक के लिए आप इतना समझना है। अभी हम miller indices direction की फॉर्मेशन पे बात करें कि डायरेक्शन किस तरह से फाइंड आउट करते हैं, तो उसके लिए हमें स्क्वायर ब्रैकेट दिया जाता है, ठीक है। जितनी भी डायरेक्शन को अगर हमें डिनोट करना होगा तो उसे हम कहीं भी लिखेंगे तो उसे हम डिनोट करेंगे स्क्वायर ब्रैकेट से, ठीक है। क्लियर हो गया। अब बात कर लेते हैं कि इसके स्टेप्स क्या हैं। तो अगर मैं इसकी यूनिट को फाइंड आउट करना चाहूँ तो हर एक यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस 1 होता है, ठीक है, 1 यूनिट सेल का होता है, ठीक है। यहाँ से यहाँ का 1 लैटिस पॉइंट हो रहा है ना, कंसीडर हो रहा है, तो मैं इस यहाँ से यहाँ के डिस्टेंस को 1 कंसीडर करूँगी, ठीक है। तो इसी तरह से अगर मैं इसके एक्सेस पहले फॉर्म कर लेती हूँ, उसके बाद मैं आपको समझाती हूँ कि इसे किस तरह से आपको व्यू करना है, ठीक है। अगर मैं ये इस एक्सिस को मान लेती हूँ एक्स एक्सिस, ठीक है, मैं अगर इसे रेड कलर से शो करूँ, यहाँ से यहाँ के एक्सिस को मैं एक्स एक्सिस कंसीडर कर रही हूँ, ये वर्टिकल एक्सिस मैं जेड कंसीडर कर रही हूँ, ठीक है, और यहाँ से यहाँ के जो एक्सिस है इसे मैं वाई कंसीडर कर रही हूँ। मतलब कि हॉरिजेंटल एक्सिस मेरे पास वाई एक्सिस है, वर्टिकल एक्सिस जेड एक्सिस है, और मेरे पास जो आपको ये एक्सिस नज़र आ रही है ये मेरे पास आ जाता है एक्स एक्सिस, ठीक है। अब मेरे पास जो पोजीशन वेक्टर है जिससे मैंने फाइंड आउट करना है जिसकी डायरेक्शन को, वो ये है, यहाँ से पॉइंट शुरू हो रहा है और यहाँ पर आके ख़त्म हो रहा है। अब आप देखें कि ये पॉइंट है मेरे पास, इससे मेरे पास पोजीशन वेक्टर जा रहा है यहाँ पर। अच्छा, अब इसे किस तरह से फाइंड आउट करना है, आप इसकी पोजीशन को व्यू करेंगे कि ये किस तरह से ये फॉर्म हो रहा है, ठीक है, मतलब किस तरह से ये मूव हो रहा है। इसकी मूवमेंट को देखने के लिए सबसे पहले हम एक्स एक्सिस पे देखते हैं। एक्स एक्सिस पर अगर मैं चलूँ तो ये यहाँ से स्टार्ट हो रहा है और यहाँ पर आके पॉइंट पे रुक रहा है, मतलब कि उस प्लेन से शुरू हो रहा है और इस प्लेन की कॉर्नर पे आके रुक रहा है, मतलब कि इसने पूरे एक एक्स एक्सिस की 1 यूनिट को मूव किया है, ठीक है, 1 यूनिट ट्रिप जो है ये प्लेस हुआ है। तो यहाँ पर एक्स एक्सिस पे आ गया 1। बात समझ आई? ये बॉटम के प्लेन से स्टार्ट हुआ, ये वेक्टर स्टार्ट हुआ है और यहाँ एक्स एक्सिस पे आके फ्रंट वाले प्लेन की एक्सिस पे आके रुक गया, ठीक है। ये वेक्टर यहाँ से हेड से शुरू हुआ है, ठीक है, यहाँ आके रुक गया।
अब ये मेरे पास ओरिजिन है, यहाँ से मैं चल रही हूँ, चल रही हूँ, ये मेरा वेक्टर आके एक्स एक्सिस पे, अगर मैं एक्स एक्सिस पे व्यू करूँ तो यहाँ के प्लेन पे आके टच कर रहा है, ठीक है। Then Y axis पे अगर मैं बात करूँ तो ये वाई एक्सिस पे इस तरफ के प्लेन से शुरू है और उस तरफ के प्लेन पे जाके ख़त्म हुआ है, मतलब कि यहाँ से इसने स्टार्ट लिया है और यहाँ पर आके वो पूरा एक यूनिट सेल मूव किया है, ठीक है। तो यहाँ पर मेरे पास वाई एक्सिस पे भी 1 आ गया, क्योंकि ये वाई एक्सिस की ही डायरेक्शन में जा रहा है तो इसे प्लस का 1 कहेंगे। Then अगर मैं यहीं से व्यू करूँ तो यहाँ से मैं जेड एक्सिस पे मूव कर रही हूँ पूरे 1 यूनिट का, ठीक है। ये वेक्टर 1 यूनिट का एक्स एक्सिस पे मूव किया है, 1 यूनिट का वाई एक्सिस पे एंड 1 यूनिट का ही जेड एक्सिस पे मूव किया है। Then वो यहाँ से यहाँ का डिस्टेंस कवर किया है, एक पोजीशन वेक्टर बनाया। तो इसके X Y and Z axis की वैल्यू क्या हो गई, 1 1 एंड 1। I hope आपको ये बात समझ आई हो कि किस तरह से हमें फाइंड आउट करना है। जहाँ मैंने ओरिजिन को कंसीडर किया है, ओरिजिन से आपने सबसे पहले एक्स एक्सिस में मूव करना है कि ये एक्स एक्सिस पे मूव हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है। अगर ये वेक्टर एक्स एक्सिस पे मूव हो रहा है then ये 1 यूनिट का मूव हो रहा है। उसके बाद वाई एक्सिस पर एंड then Z axis पर आपने चेक करना है कि कितने यूनिट का वो मूवमेंट हो रही है उसकी। जितने यूनिट के वो मूव कर रहा होगा उतने यूनिट को आप इस तरह से स्क्वायर ब्रैकेट में लिख देंगे। ये आपके miller indices के डायरेक्शन फाइंड आउट हो गई, ठीक है। ये फर्स्ट क्वेश्चन हमने अटेम्प्ट कर लिया। यहाँ पर मेरे पास प्लेन है, इसके प्लेन के मिड पे, ये जो आपके पास यहाँ के साइड के प्लेन आपको नज़र आ रहा है, इसके प्लेन के मिड पे जाके ये पोजीशन वेक्टर हिट कर रहा है। ओरिजिन यहाँ से स्टार्ट हुआ है इसका, तो मैं यहाँ से इसे ले लेती हूँ एक्स एक्सिस, ठीक है। यहाँ से मैं इसे Y axis, sorry Z axis, और इसे मैं कंसीडर कर लेती हूँ वाई एक्सिस, ठीक है। अब अगर मैं इसकी मूवमेंट को फाइंड आउट करना चाहूँ, अगर ये कितना मूव हो रहा है पोजीशन वेक्टर के miller indices को फाइंड आउट करना चाहूँ, तो मैं क्या कहूँगी कि ये एक्स एक्सिस पे मूव हो रहा है, ये एक्स एक्सिस पे 1 का मूवमेंट हो रही है, ठीक है। यहाँ से क्योंकि ये चल रहा है और यहाँ तक चल रहा है तो ये एक्स एक्सिस के 1 यूनिट पर मूव हो रहा है, ठीक है। यहाँ से ये 1 यूनिट पर मूव हुआ, एक्स एक्सिस पे 1 यूनिट आ गया। Then Y axis पे भी यहाँ इस ओरिजिन से शुरू हुआ और सामने वाली प्लेन तक गया, तो मतलब कि ये वाई एक्सिस पर भी 1 यूनिट की इसकी मूवमेंट हो रही है, ठीक है। वाई एक्सिस पर भी 1 यूनिट की मूवमेंट हो रही है। अगर मैं जेड एक्सिस पर देखूँ तो जेड एक्सिस पूरी ये एक 1 यूनिट है, यहाँ से यहाँ तक का 1 यूनिट है, लेकिन ये मिड पर आके पॉइंट कर रहा है, ठीक है। तो मतलब कि इसने जेड एक्सिस पे हाफ यूनिट के मूवमेंट की है। तो ये मेरे पास हो गया X axis 1 unit, Y axis 1 unit and then Z axis half unit.
1 1 and half। अच्छा, अब यहाँ बात आ जाती है कि ये आंसर है, ये भी आंसर है, लेकिन हमें miller indices को होल नंबर में लिखना होता है। होल नंबर में लिखने के लिए क्या करूँगी मैं, इसे 2 से मल्टीप्लाई कर दूँगी। अगर मैं इस पूरे ब्रैकेट को 2 से मल्टीप्लाई कर दूँ तो क्या हो जाएगा, 2 2 1 ज़ा 2, और अगर मैं इसे मल्टीप्लाई करूँ तो 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा, 1 बच जाएगा। तो मुझे होल नंबर पे लिखना होता है miller indices को, इसलिए आपको जिस तरह से भी जो भी चीज़ फ्रैक्शन में होगी उससे उसी नंबर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपके पास होल नंबर पे आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से आप किसी भी वेक्टर, पोजीशन वेक्टर का आप miller indices फाइंड आउट कर सकते हैं in the form of direction, ठीक है। तो कुछ और miller indices के डायरेक्शन फाइंड आउट कर लेते हैं ताकि प्रैक्टिस हो जाए अच्छी सी हमारी। तो एक और हमें पोजीशन वेक्टर दिया हुआ है और फाइंड आउट करना है मुझे Miller indices in the form of direction, सही है। तो इसमें मेरे पास ये पोजीशन वेक्टर दिया हुआ है जिसकी मुझे miller indices को फाइंड आउट करना है। अगर मुझे फाइंड आउट करने के लिए सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, इसके ओरिजिन को नोट डाउन करना पड़ेगा, ठीक है। ओरिजिन मैंने कंसीडर कर लिया ये, ठीक है। अगर मैंने इसे ओरिजिन कंसीडर किया है तो ये मैंने एक्स एक्सिस कंसीडर कर लिया, यहाँ से यहाँ मेरे पास ये हो गया जेड एक्सिस, ठीक है, और यहाँ मेरे पास हो गया वाई एक्सिस, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने इस पॉइंट पे ही जो पॉइंट मुझे ठीक लगे उस पर मैंने उस पॉइंट पे मैंने ओरिजिन को कंसीडर कर लिया। मतलब कि हम ओरिजिन को शिफ्ट कर सकते हैं अपनी मर्ज़ी से। अगर मुझे पोजीशन वेक्टर इस प्लेन पे दिया हुआ है तो मैं वहाँ उसी के करीब किसी पॉइंट को पोजीशन वेक्टर बना सकती हूँ, ठीक है। अच्छा, यहाँ मैंने ओरिजिन कंसीडर कर लिया, मैंने यहाँ ओरिजिन को शिफ्ट करके यहाँ एक्स कंसीडर कर लिया, यहाँ वाई और यहाँ वर्टिकल में जेड। अब अगर ये वर्टिकली जेड है, ये एक्स है और ये वाई है, अब मैं इसकी शिफ्ट देखती हूँ कि ये कितना शिफ्ट हो रहा है, ठीक है। एक्स एक्सिस पे कितना शिफ्ट हो रहा है, वाई एक्सिस पे, और कितना शिफ्ट हो रहा है जेड एक्सिस पे। तो देख लेते हैं। सबसे पहले मैंने देखा एक्स एक्सिस पे, अगर मैं इसकी शिफ्टमेंट देखूँ एक्स एक्सिस पे तो आपको ये नज़र आ रहा होगा एक्स एक्सिस यहाँ इस तरफ जा रहा है, लेकिन बेसिकली मेरी जो शिफ्टमेंट हुई है कहाँ हुई है, इस साइड पे हुई है, ठीक है। यहाँ नज़र आ रहा है तो मान लेती हूँ ये अगर ये मिड पॉइंट है तो ये इसका 1/3 हो गया, तो यहाँ मैंने ये 1/3 बना लिया, ठीक है। एक्स पे शिफ्टमेंट हो रही है 1/3, लेकिन अपोजिट एक्स पे हो रही है, मतलब कि ये पॉजिटिव का एक्स है तो वो नेगेटिव के एक्स पे शिफ्टमेंट हो रही है, तो मैं यहाँ लिख दूँगी माइनस का 1/3। क्लियर हो गई बात। Then मेरे पास क्या हो रहा है, अगर मैं वाई एक्सिस पे देखूँ तो वाई एक्सिस मेरे पास है पॉजिटिव वाई एक्सिस इस साइड है, लेकिन मेरी जो पोजीशन वेक्टर की जो शिफ्टमेंट हो रही है वो हो रही है नेगेटिव वाई एक्सिस की तरफ, ठीक है। नेगेटिव वाई एक्सिस अगर मैं देखूँ, नेगेटिव वाई एक्सिस पर पूरे 1 यूनिट का जा रहा है, तो नेगेटिव वाई एक्सिस पे मैं क्या मान लूँगी, माइनस का 1, ठीक है, माइनस का 1 हो गया नेगेटिव वाई एक्सिस पे। Then मेरे पास आ रहा है जेड एक्सिस पे जेड एक्सिस पे कोई भी, अगर मैं वर्टिकली देखूँ तो वर्टिकली इसकी कोई भी डायरेक्शन नहीं है, ठीक है। तो इसका मतलब है कि जेड एक्सिस पे ये ज़ीरो शिफ्टमेंट हो रही है इसकी। बात समझ आ गई। तो पहले हमारे पास किस तरह से बना हुआ था, पहले अगर पहले वाला के व्यू करें तो मेरे पास इस तरह से शिफ्टमेंट नज़र आ रही थी, इस तरह से, तो वो जेड एक्सिस पे कुछ ना कुछ शिफ्ट हो रहा था। लेकिन यहाँ पर क्योंकि एक प्लेन पे चल रहा है तो यहाँ जेड पे कोई भी शिफ्टमेंट नज़र नहीं आ रही, तो इसलिए मैं उसे ज़ीरो कंसीडर करूँगी। यहाँ पर मेरे पास आ गया -1/3, वाई एक्सिस पे -1 और जेड एक्सिस पे 0। अब मुझे होल नंबर पे लाना है तो अपॉन में 3 आ रहा है, क्या करूँगी, 3 से मल्टीप्लाई कर दूँगी, -1/3 -1 और 0। तो ये मेरे पास बन जाएगा -1 -3 और 0। ये हमारा आंसर है। इसे अगर आप माइनस है, माइनस को आप बार की फॉर्म में लिख सकते हैं, अगर आप miller indices के ब्रैकेट्स में लिख रहे हैं तो आप इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। इसे इस तरह से शो किया जाता है। तो ये आपका हो गया आंसर। तो अब हम दो मज़ीद एग्जाम्पल्स को देख लेते हैं जिससे हमें और अच्छे से miller indices की डायरेक्शन को फाइंड आउट करना आसान हो जाएगा, ठीक है। तो जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतनी ज़्यादा जो है स्किल इस पर स्ट्रॉन्ग हो जाएगी आपकी, ठीक है। तो सबसे पहले हमें इसमें अगेन वही काम करना है जो मैंने आपको बताया हुआ है। सबसे पहले इसमें ओरिजिन डिसाइड करेंगे। ये मेरे पास अगर ओरिजिन है, इस पर मैं एक्सिस फॉर्म कर लेती हूँ। ये मेरे पास हो गया एक्स एक्सिस, ये मेरे पास वाई एक्सिस और ये वर्टिकल में मेरे पास आ गया जेड एक्सिस, ठीक है। मैंने ओरिजिन पे एक्सिस को मार्क कर लिया है। मार्क करने के बाद मैं क्या करूँगी, अब इस वेक्टर की कितनी शिफ्टमेंट हो रही है एक्स एक्सिस के टूवर्ड्स, वाई एक्सिस के टूवर्ड्स एंड जेड एक्सिस के टूवर्ड्स, वो मैं इसमें फाइंड आउट कर लेती हूँ, ठीक है। अगर मैं एक्स एक्सिस पे बात करूँ तो यहाँ पर मेरे पास पॉजिटिव एक्स एक्सिस आ रहा है, ठीक है, लेकिन मेरी जो पोजीशन वेक्टर की शिफ्टमेंट हो रही है वो नेगेटिव के एक्स एक्सिस पर जा रही है, ठीक है। मतलब कि ये इस वाले प्लेन से कॉर्नर के प्लेन पे, मतलब कि बॉटम के प्लेन पे जा रही है। ये मेरे पास दो शेड नज़र आते हैं, ठीक है हमें। एक ये मेरे पास ये वाली जो है मैं फ्रंट का कह दे रही हूँ, अगर ये मैं फ्रंट इसे जो रेड से शेड कर रही हूँ ये मेरे पास फ्रंट का है, ठीक है, फ्रंट प्लेन नज़र आ रहा है। और ये जो ब्लू से डिनोट कर रही हूँ ये मेरे पास बॉटम के प्लेन है, ठीक है। तो मेरे पास ये रेड वाले प्लेन से बॉटम के प्लेन पे जा रहा है, ठीक है, मतलब कि ये रेड वाले प्लेन से ये बॉटम के प्लेन पे जा रहा है। ये वाले जो प्लेन है, ये जो आपके पास फ्रंट प्लेन नज़र आ रहा है, इससे ये बॉटम के प्लेन पे जा रहा है, यहाँ से लेके बॉटम के प्लेन पे। तो इसका मतलब है कि ये एक्स साइड पे नेगेटिव एक्स साइड पे शिफ्टमेंट हो रही है। तो नेगेटिव एक्स साइड पे शिफ्टमेंट कितना हो जाएगा, -1, ठीक है। ये नेगेटिव के एक्स साइड पे शिफ्टमेंट हो रही है, मतलब कि -1। Then मेरे पास वाई पे अगर मैं देखूँ तो पॉजिटिव का वाई इस साइड है, लेकिन ये नेगेटिव के वाई की तरफ शिफ्टमेंट हो रही है, तो नेगेटिव के वाई की तरफ शिफ्टमेंट हो रही है, मतलब कि यहाँ भी मेरे पास -1 आ जाएगा। Then अगर मैं जेड पर देखूँ अगर मैं जेड पर देखूँ तो यहाँ से मेरे पास जेड पे ये वर्टिकल जेड है, ठीक है, वर्टिकली मेरे पास जो एक्सिस है वो जेड एक्सिस है, तो जेड एक्सिस पे ये पूरा एक पॉइंट मेरे पास क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा, लेकिन ये हाफ पे जाके कट कर रहा है, तो इसका मतलब है कि यहाँ हाफ पे शिफ्टमेंट हो रही है डायरेक्शन की। बात समझ आई? तो यहाँ क्या हो गया, एक्स एक्सिस पे मेरे पास -1, वाई एक्सिस पे -1 एंड then x axis पे हाफ हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से मेरे पास अगर मैं 2 से मल्टीप्लाई कर दूँ, पूरे ब्रैकेट को अगर मैं 2 से मल्टीप्लाई कर दूँ तो मेरे पास आ जाएगा -2, -2 और 1। ये हमारा आंसर है, ठीक है। Then अगर मैं इसकी बात करूँ, इसमें मेरे पास एक पोजीशन वेक्टर दिया हुआ है जो कि आपको कुछ इस तरह का नज़र आ रहा है। इस पर अगर मैं पोजीशन वेक्टर पे एक्सिस को फॉर्म करूँ तो ये मैंने ओरिजिन कंसीडर कर लिया। इस पर मैं एक्स एक्सिस इस तरह से जा रहा है, ठीक है, Y axis and then Z axis. अब अगर मैं इस पर गौर करूँ तो आपको ये नज़र आ रहा है कि इस पर एक्स एक्सिस पर मूवमेंट हो रही है। यहाँ मेरे पास ये एक्स एक्सिस इस तरह से फॉर्म हो रहा है, लेकिन यहाँ से मेरे पास पोजीशन वेक्टर दूसरी तरफ जाता हुआ नज़र आ रहा है। बात समझ आ रही है? यहाँ पर आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि ये एक्स एक्सिस पर ही इस तरह से जा रहा है, नहीं, ये मेरे पास ये फ्रंट का हिस्सा है और ये यहाँ से शिफ्टमेंट हो रही है कॉर्नर वाले हिस्से पे, ठीक है। तो ये नेगेटिव का 1 आ रहा है मेरे पास। बात समझ आ रही है? यहाँ से मेरे पास शिफ्टमेंट हो रही है नेगेटिव के एक्स एक्सिस पर। I hope आपको क्लियर हो गया हो। तो मेरे पास एक्स एक्सिस पे -1 आ रहा है, then Y axis पर पॉजिटिव का वाई एक्सिस इस तरफ है, लेकिन मेरी जो पोजीशन वेक्टर की जो शिफ्टमेंट हो रही है वो हो रही है नेगेटिव के एक्स एक्सिस पर, ठीक है, नेगेटिव के एक्स एक्सिस पर शिफ्टमेंट हो रही है, नेगेटिव के एक्स एक्सिस तक जा रहा है, तो इसे मैं -1 कहूँगी। Then मेरे पास जेड एक्सिस पर अगर मैं देखूँ तो ये वर्टिकली अपवर्ड है पॉजिटिव का जेड एक्सिस, ठीक है, लेकिन ये जो मेरे पास शिफ्टमेंट हो रही है वो जेड एक्सिस नेगेटिव के जेड एक्सिस पर हो रही है, तो इस पर मैं क्या कहूँगी कि ये -1 नेगेटिव के एक्स एक्सिस पर शिफ्ट हो रहा है, सॉरी जेड एक्सिस पर शिफ्ट हो रहा है। तो ये मेरे पास miller indices -1 ये पहले होल नंबर पे है, तो इसे मैं -1 -1 इस तरह से लिखूँ या फिर मैं इसे इस तरह से डिनोट कर सकती हूँ, ठीक है। तो ये मेरे पास miller indices हो गया। I hope आपको ये वीडियो समझ आई हो। तो नेक्स्ट वीडियो में हम बात करेंगे जब हमें miller indices गिवन हो और हमें पोजीशन वेक्टर खुद फॉर्म करना हो तो उसे किस तरह से करेंगे। आने वाली नेक्स्ट वीडियो में हम इस पर बात करेंगे, ठीक है। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।